Hey guys, how you, hope कि आप अच्छे होंगे। और आज के video me हम बात करेंगे Polytechnic Mechanical Engineering से करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। देखो गाइस, एक बात मैं बता दूं, देखो Mechanical Engineering के लिए मैं रिटर्न में आप मेरे से लिखवा लो कि अगर आप सही से Mechanical Engineering करते हो तो गाइस आपका करियर बहुत ही ब्राइट होगा। लेकिन हाँ, एक चीज़ और मैं रिटर्न में दे सकता हूं कि अगर आपने सही से Mechanical Engineering की पढ़ाई नहीं की तो जॉब नहीं लगनी है बस। तो आज की video में हम क्लियरली बताएंगे Mechanical Engineering करने के क्या फ़ायदे हैं, लेकिन उनके लिए ये फ़ायदे हैं जो सही से Mechanical Engineering की पढ़ाई कर रहे हैं। इन, जो Polytechnic है उसके फर्स्ट सेमेस्टर से इन पॉइंट पे ध्यान दिए हैं। पहली बात, अगर जो Mechanical Engineering कर रहे हैं फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर से आप ध्यान देना शुरू करो, अपना गोल बना लो, आपको प्राइवेट जॉब में जाना है, गवर्नमेंट जॉब में जाना है। प्राइवेट जॉब में जाने के लिए क्या स्किल की ज़रूरत है, गवर्नमेंट जॉब में जाने के लिए क्या स्किल की ज़रूरत है, दोनों अलग-अलग डिवाइड होने चाहिए। तीसरा प्लान भी आपके पास होना चाहिए। अगर तीसरा प्लान तब आपके काम आएगा, मान लो आप गवर्नमेंट सर्विस की तैयारी कर रहे हो और लंबे टाइम हो गए, चार साल पाँच साल हो गए, नहीं सफल हो पा रहे हो, तो प्लान बी क्या होगा, ये आपको तैयार रखना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि देखो एक लिमिटेशन है, अभी गवर्नमेंट सर्विसेज बहुत कम निकल रही हैं, इतना नहीं निकल रही हैं, तो उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है। तो चलिए Polytechnic Mechanical Engineering करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा, Mechanical Engineering करके आप ऑटोमोबाइल सेक्टर में जा सकते हो। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री काफ़ी बड़ी है, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में एक परिवर्तन का दौर गुजर रहा है। इलेक्ट्रिक व्हीकल, ईवी की मार्केट जिसको हम कहते हैं, ईवी की मार्केट काफ़ी उठ रही है, काफ़ी ऊपर तक जा रही है इलेक्ट्रिक व्हीकल की मार्केट, और उस मार्केट को आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। ईवी की मार्केट ऐसी मार्केट है, अगर आप सही से इस मार्केट को एनालाइज करोगे, अगर आप सही से इस मार्केट पे कमांड करोगे, तो ईवी की मार्केट शायद आपके लिए बहुत ज़्यादा मतलब चीज़ें लेकर के आई है जिसका आप यूटिलाइजेशन कर सकते हो। और ईवी के साथ आईओटी है, आईओटी प्रोग्रामिंग बेस्ड होती है, और ईवी और आईओटी मिल करके आपकी लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हैं। तो ऑटोमोबाइल एक बड़ा सेक्टर है। अगर आप Mechanical Engineering कर रहे हैं तो आप टारगेट ये बनाओ कि आपको ऑटोमोबाइल सेक्टर में जाना है। ऑटोमोबाइल की टॉप कंपनियां कौन-कौन सी है, टाटा है, मारुति सुजुकी है, टोयोटा है, रेनॉल्ट है, बहुत सारी अब गाइस कंपनी आ गई, किया है, बहुत सारी ऐसी कंपनियां आ गई हैं जो इंडिया में है। उसके बाद हीरो है, होंडा है, आ, उसके बाद ये बहुत सारी और भी कंपनियां हैं जो टू व्हीलर की ऑटोमोबाइल की कंपनियां हैं। तो ऐसा नहीं कि ऑटोमोबाइल सिर्फ फोर व्हीलर ही बनाता, टू व्हीलर, फोर व्हीलर, और उसके बाद ट्रक है, बस है, वोल्वो जो बनाता है, महिंद्रा है, बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं ऑटोमोबाइल की जिसमें आप जॉब कर सकते हो गाइस। लेकिन हाँ, आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन सी कंपनी में जाना है, कौन सी कंपनी आपके लिए बेस्ट रहेगी। अगर आपने ये डिसाइड नहीं किया गाइस तो फिर वहां से प्रॉब्लम हो जाएगी कि शायद हमने ये डिसाइड नहीं किया इसलिए ये प्रॉब्लम हमारी लाइफ में आ रही है। और अगर आपने वो चीज़ डिसाइड कर लिया कि क्या है और उसका सोल्यूशन क्या है, तो आप लाइफ में बहुत दूर तक जा सकते हो। Mechanical Engineering करने के बाद यही नहीं थमता सिलसिला। देखो ये तो प्राइवेट इंडस्ट्री की मैंने बात की है, गवर्नमेंट संस्थाओं में भी जा सकते हो। इंडियन रेलवे हो गया, दिल्ली मेट्रो हो गया, अपना पीएसयू है जिसको मैं भूल ही जा रहा था, एनटीपीसी हो गया, बीएचएल हो गया, गेल हो गया, सेल हो गया, पीजीसीआईएल हो गया। पिछले कुछ टाइम से पीएसयू में भर्ती नहीं हो रही है और कुछ पीएसयू में हुए भी हैं तो बहुत लिमिटेड सीटें थी, लेकिन अब आने वाले वक्त में 2024 है, चुनाव है, तो इन सब में बहुत सारी भर्तियां आपके लिए ओपन होंगी। तो इन सारी चीज़ों पे भी आपको फोकस करने की जरूरत है। अगर आप इन सारी चीज़ों पे गाइस फोकस करोगे तो ऑब्वियसली आपका करियर बहुत दूर तक जाएगा। आपको लगेगा कि नहीं हाँ मैं लाइफ में कुछ कर सकता हूँ और मैं लाइफ में कुछ बन सकता हूँ। ये सारी चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ ना कि Mechanical Engineering अगर आप सही से कर लो गाइस ना तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी बहुत है। लेकिन हाँ, अगर जो लोग सही से करोगे गाइज उन्हीं के लिए अपॉर्चुनिटी है। उसके अलावा दिल्ली मेट्रो है, दिल्ली मेट्रो में आपके प्लांट एक बड़ा सेक्टर होता है, चाहे वो गवर्नमेंट प्लांट हो चाहे वो प्राइवेट प्लांट हो। Mechanical Engineering का ड्रीम होता है मैकेनिकल इंजीनियर्स का कि मैं पावर प्लांट में जॉब करूं, तो बहुत सारे प्राइवेट प्लांट भी है, बहुत सारे गवर्नमेंट प्लांट भी हैं। उसके अलावा बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं, जैसे जो ट्रांसफार्मर बनाती हैं, कॉपर वायर बनाती हैं, बहुत सारी इलेक्ट्रिकल की कंपनियां हैं जहां पे मैकेनिकल वालों की ज़रूरत पड़ती है, और बहुत सारी इलेक्ट्रॉनिक्स की कंपनियां हैं, मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग की कंपनियां हैं जहां पे मैकेनिकल इंजीनियर्स की ज़रूरत पड़ती है। तो गाइज़ ये मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें आप जानिए, जानने के बाद स्टेप बाय स्टेप आप लाइफ में आगे बढ़ पाएंगे। और ये सारी चीज़ें जब तक आप नहीं जानोगे गाइज ना, आपके करियर में बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती है। अगर देखो इतने सारे बेनिफिट्स, और यहाँ पे सैलरी पैकेज भी काफ़ी अच्छी खासी कमाल की सैलरी पैकेज है। स्टार्टिंग सैलरी पंद्रह से बीस हज़ार रुपये है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ में। उसके अलावा आप इसमें पचास से साठ हज़ार, तीन साल चार साल में पचास से साठ हज़ार रुपये पर मंथ अर्न कर सकते हो। तो ऐसा नहीं है कि कोई लिमिट है, लिमिटलेस पैसा है। It's up to you कि आप उसको कैसे आ, मतलब समझाते हो और कैसे उस चीज़ का यूटिलाइजेशन करते हो। video में इतना ही। होप गाइस video आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें, और जो लोग Telegram पे वहाँ पे भी जाके ज्वाइन करें, जिनको डायरेक्ट कंसल्टिंग सर्विसेज चाहिए और डायरेक्टली मेरे से बात करनी है, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन दिया है, एक बार जाकर के उस पर क्लिक करके ज़रूर देखें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। Thank you.